हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Geeta. Welcome back to my YouTube channel Geeta kitchen and indian culture. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ खीर। तो चलते हैं अपने रेसिपी की ओर। मैंने अरवा चावल बासमती 250 ग्राम ले लिया है, इसे धो करके रख लिया है। अब मैं इसे फ्राई कर लूँगी। मैं इसमें एक चम्मच घी डालूँगी और अपने धोए हुए चावल को इसमें मैं डाल दूँगी। डाल करके अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना। पाँच से सात मिनट तक ही इसे फ्राई करना है और फ्राई करके इसे निकाल लेना है। फ्राई करके बनाने से खीर बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी बनता है। तो देखिए, फ्राई हो ही चुका है। यहाँ पे देखिए मैंने दो के जी दूध लिया था और ये गर्म होने के लिए मैं चढ़ा दी हूँ। तो देखिए चावल हो चुका है। अब मैं इसे निकाल लूँगी एक प्लेट में। इन सभी को अच्छी तरह से निकाल करके और दूध में डालेंगे। तो देखिए मेरा चावल फ्राई हो चुका है और कुछ ड्राई फ्रूट्स मैंने रखा है, काजू है और किशमिश है। तो मैं चावल को दूध में डालूँगी और डाल करके इसे मैं अच्छी तरह से चला लूँगी। तो देखिए मैं इसमें डाल करके दूध में चला ले रही हूँ। इसे अच्छी तरह से चला लेना है और इसे पंद्रह से बीस मिनट तक छोड़ देना है। ये बनकर तैयार हो जाएगा। तो मैं इसे थोड़ी देर के लिए ढक दूँगी। पहले मैं इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल दे रही हूँ। कुछ किशमिश है और काजू हैं। डालकर इसे अच्छी तरह से चला लेना है और इसे 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देना है ढककर। तो देखिए उबल रहा है। तो इसमें मैंने देखिए यहाँ पर एक कटोरी चीनी ले लिया है और चार, तीन से चार इलायची के दाने हैं। तो पहले मैं इसमें चीनी को डाल दूँगी और डाल करके इसे अच्छी तरह से चला लूँगी। और जो इलायची के दाने हैं उसे मैं पीस करके उसे भी डाल दूँगी।
देखिए मैंने इलायची भी डाल दिए। डाल करके इसे अच्छी तरह से चला लेना है। तो खीर बनकर तैयार है, गाढ़ा हो चुका है दूध। बहुत ही अच्छा खुशबू आ, आ रहा है। तो देखिए खीर बनकर तैयार है। तो आप सर्व कर सकते हैं रोटी या पूड़ी के साथ।